आज हम करेंगे हायर परचेज में वो केस जब टोटल इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं होगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव डिस्कस करेंगे। On April one two thousand eleven the B S coal company obtained wagons on hire purchase system. यहाँ पे B S coal company purchaser है। The cash price of the wagons was one thousand one hundred and fifty. तो कैश प्राइस टोटल हमें दिया है क्वेश्चन में one thousand one hundred fifty. Payment was to be made as to rupees one fifty down and as to balance at two hundred per year with five percent per annum interest. One thousand one fifty cash price given है, लेकिन जिस दिन साइन हो रहा है एग्रीमेंट वन फिफ्टी डाउन पेमेंट कर दी गई है। टोटल इलेवन फिफ्टी में से वन फिफ्टी डाउन पेमेंट हो गई, बाकी बैलेंस कितना बचा वन थाउजेंड। तो ये कह रहे हैं बाकी जो बैलेंस बचा है उसकी पेमेंट कैसे होगी, टू टू हंड्रेड रुपीज़ की इंस्टॉलमेंट में पेमेंट होगी। तो वन थाउजेंड रुपीज़ को डिवाइड कर दिया गया टू टू हंड्रेड रुपीज़ की इंस्टॉलमेंट में। तो नंबर ऑफ़ इंस्टॉलमेंट्स कितनी हो जाएंगी, five. Two hundred into five करें तो कितना होता है वन थाउजेंड। तो इस तरीके से वन थाउजेंड की पेमेंट हो जाएगी। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो टू हंड्रेड है वो क्या है, इंस्टॉलमेंट दिया है, लेकिन इस टू हंड्रेड में इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है। तभी two hundred into five, five instalment में दिया, वन थाउजेंड हो गया। वन फिफ्टी ही डाउन पेमेंट था, तो one thousand plus one fifty कितना हुआ इलेवन फिफ्टी, और इलेवन फिफ्टी तो कैश प्राइस है। अगर इलेवन फिफ्टी से ज़्यादा आता इट मीन्स इसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड होता, जैसे कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया था। रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइव परसेंट दिया है। देन नेक्स्ट लाइन में आपको डेप्रीशिएशन का रेट टेन परसेंट दिया है। कोई भी मेथड स्पेसिफाइड नहीं है डेप्रीशिएशन का। जब मेथड नहीं दिया होता तो हम मानते हैं कि written down value method use करेंगे। देन क्वेश्चन में आपसे लेजर अकाउंट्स बनाने के लिए बोला गया है। क्लियर? क्वेश्चन करते हैं। ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हमें एनालिटिकल टेबल प्रिपेयर करना पड़ता है। तो सबसे पहले एनालिटिकल टेबल करेंगे। ये वो केस कर रहे हैं जब हमने देखा कि जो 200 इंस्टॉलमेंट दी थी उसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है। और आपको कैसे पता चला कि इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है? मैंने आपको बताया कि 200 रुपीज़ की इंस्टॉलमेंट है, ठीक है, और टू टू हंड्रेड रुपीज़ में हमें कितना देना है, बैलेंस पे करना है, वन थाउजेंड रुपीज़ लिखा था ना। इट मीन्स फाइव टाइम्स हम टू हंड्रेड रुपीज़ पे करेंगे तो कितना पे कर देंगे, one thousand rupees pay <coughs> sorry one thousand rupees हम पे कर देंगे, ठीक है। तो वन थाउजेंड ये हो जाएगा plus one fifty down payment means जिस दिन एग्रीमेंट साइन किया गया है उस दिन वन फिफ्टी पे कर दिया था, तो टोटल कितना पे किया इनके हिसाब से इलेवन फिफ्टी। तो इलेवन फिफ्टी तो कैश प्राइस है, और ये जो हमें दे रखा है कि टू हंड्रेड हम पे करेंगे तो भी टोटल ये सारा करने के बाद भी इलेवन फिफ्टी आ रहा है। इट मीन्स इस टू हंड्रेड में इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है। ऐसे क्वेश्चंस में एनालिटिकल टेबल कैसे बनाना है।
चलिए first column outstanding cash price, second interest calculation का and last one is instalment. सबसे पहले हमें ये देखना होता है इंटरेस्ट किस पे कैलकुलेट होता है, उस आउटस्टैंडिंग अमाउंट में, उस आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस पे, ठीक है। हमेशा इंटरेस्ट कैश प्राइस पे कैलकुलेट होता है। तो कौन सा वाला कैश प्राइस जो कि at the end of the year outstanding है, आउटस्टैंडिंग मीन्स जो बकाया है, जो भी पे करना है। वैगन्स का जो कैश प्राइस था वो इलेवन फिफ्टी था। जिस दिन एग्रीमेंट हुआ सेम डेट को ही वन फिफ्टी पे कर दिया, ये तो उसी दिन पे हो गया, तो इस वन फिफ्टी पे तो इंटरेस्ट लगेगा नहीं, तो इलेवन फिफ्टी में से one fifty down payment minus कर दिया, तो फर्स्ट ईयर के एंड में आउटस्टैंडिंग जो बकाया कैश प्राइस बचा वो कितना बचा, वन थाउजेंड। वन थाउजेंड पे फाइव परसेंट कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। Rate of interest is five percent, तो ये फाइव परसेंट कैलकुलेट करेंगे आप तो इंटरेस्ट आ जाएगा rupees fifty. Clear. First question में हम क्या करते थे, हमें टोटल इंस्टॉलमेंट पता होती थी जिसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड होता था, तो वो टोटल इंस्टॉलमेंट यहाँ लिखते थे, इंटरेस्ट माइनस करते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, ये जो cash price of the instalment है जो टू हंड्रेड है, ये इंस्टॉलमेंट का कैश प्राइस है। कैश प्राइस है मीन्स इसमें इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है। ऊपर अभी मैंने आपको बताया ना कि किस तरीके से हमें पता चला कि इसमें टू हंड्रेड में इंटरेस्ट इंक्लूडेड नहीं है, इसलिए हम क्या करेंगे, ये इंस्टॉलमेंट का कैश प्राइस है, इसमें हम इंटरेस्ट जो कैलकुलेट किया वो ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, टोटल इंस्टॉलमेंट। ये तीन चीज़ें चाहिए होती हैं आगे जर्नल एंट्रीज पास करने के लिए हमें हर साल में। टोटल इंस्टॉलमेंट चाहिए, टोटल इंस्टॉलमेंट जो होती है वो दो चीज़ों से मिलके बनती है, उस इंस्टॉलमेंट का कैश प्राइस क्या है और उस इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट कितना है। क्लियर। अब जो फर्स्ट कॉलम होता है, हर ईयर हम कैश प्राइस ही माइनस करते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में हम क्या कर रहे थे, अगर आपने मेरा फर्स्ट क्वेश्चन का वीडियो देखा है तो यहाँ पे कैश प्राइस कैलकुलेट कर लेते थे, उस कैश प्राइस को आगे जाके माइनस करते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ तो ऑलरेडी आपको पता है कि हर साल कैश प्राइस टू हंड्रेड है, it means her year कितना माइनस करेंगे, यहाँ टू हंड्रेड माइनस होता जाएगा। क्लियर। तो वन थाउजेंड में टू हंड्रेड माइनस किया तो सेकेंड ईयर में जो आउटस्टैंडिंग बचा लोन, जो आउटस्टैंडिंग Hire Purchase Price बचा वो कितना बचा, एट हंड्रेड। तो एट हंड्रेड का फिर फाइव परसेंट निकाला, इंटरेस्ट आया फोर्टी, टू हंड्रेड में फोर्टी एट किया, ऐड किया two forty. Clear. Then next year फिर two hundred cash price minus किया तो नेक्स्ट ईयर थर्ड ईयर में आपके पास आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस आया सिक्स हंड्रेड। सिक्स हंड्रेड पे फाइव परसेंट कैलकुलेट किया, इंटरेस्ट इज थर्टी। फिर टोटल इंस्टॉलमेंट निकालने के लिए आपने क्या किया, टू हंड्रेड में थर्टी इंटरेस्ट ऐड कर दिया, ये थर्टी आपने क्या किया, ऐड कर दिया, यहाँ हो गया टू थर्टी। सेम वे से ही आप fourth year and fifth year में भी इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। तो अगर आपको टोटल Hire Purchase Price बताना हो इस क्वेश्चन में कितना है तो क्या करेंगे, ये सारा इंटरेस्ट ऐड कर लीजिए, ये फाइव ईयर्स का इंटरेस्ट ऐड कर लेंगे तो टोटल इंटरेस्ट आ गया वन फिफ्टी।
इस 150 को कैश प्राइस में ऐड कर दो। कैश प्राइस कितना है यहाँ पे क्वेश्चन में कितना गिवन है? 1150। तो 1150 में 150 ऐड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा हायर परचेज प्राइस। अगर आपसे पूछा जाए कि इस क्वेश्चन में हायर परचेज प्राइस कैलकुलेट करके बताइए, एक शॉर्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि हायर परचेज प्राइस कितना है, तो कैसे पता चलेगा? कैश प्राइस पता है हमें 1150, तो इस 1150 में इंटरेस्ट जुड़ जाएगा। ठीक है, आपको जहां मैंने पढ़ाया है कि हायर परचेज प्राइस क्या होता है, तो hire purchase price is equal to cash price plus interest. तो कैश प्राइस दिया है 1150 प्लस कर दोगे 150, तो ये आ जाएगा आपके पास 1300। Now calculation of depreciation. Depreciate better रहता है कि अगर हम डेप्रिसिएशन भी वर्किंग नोट में कैलकुलेट कर लें। ठीक है, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड से ही कैलकुलेट किया है और डेप्रिसिएशन हमेशा कैश प्राइस पे ही कैलकुलेट किया जाता है। कैश प्राइस कितना दिया है? 1150। 1150 पे 10% निकाला, फर्स्ट ईयर का डेप्रिसिएशन आ गया 115। ठीक है, तो सेकेंड ईयर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? रिटर्न डाउन वैल्यू होनी चाहिए at the end of the year. तो फर्स्ट ईयर वाली डेप्रिसिएशन फर्स्ट ईयर के टोटल जो कैश प्राइस है उसमें से माइनस कर दो, तो नेक्स्ट ईयर आपका outstanding return sorry return down value of the asset आ गई 1035। 1035 पे 10% निकाला तो वो आएगा 103.5, तो हमने उसको राउंड ऑफ करके 104 कर लिया। ठीक है, ऐसी नेक्स्ट ईयर फिर इसमें से आपने डेप्रिसिएशन को माइनस किया, 931 आया, 931 के ऊपर 10% कैलकुलेट किया, 93 राउंड ऑफ करके ले लिया हमने, क्योंकि 93.1 आएगा ना तो राउंड ऑफ कर लिया। फिर इनको माइनस किया तो रिटर्न डाउन वैल्यू आई 838, फिर इस पर 10% निकाला और ऐसे ही आप फिफ्थ ईयर का भी कैलकुलेट कर लेंगे। इस क्वेश्चन में आपसे जनरल एंट्रीज नहीं पूछी गई हैं, आपसे लेजर अकाउंट पूछा गया है, लेकिन फिर भी हम थोड़ी सी जनरल एंट्रीज प्रैक्टिस करने के लिए कर लेंगे सो that आपको लेजर पोस्टिंग करने में ईजी हो जाए। क्लियर? चलिए, परचेजर की बुक्स में हम कर रहे हैं। फर्स्ट एंट्री होती है जिस दिन एग्रीमेंट हो रहा है उस दिन डाउन पेमेंट की एंट्री होती है। एग्रीमेंट की एंट्री बोलते हो या डाउन पेमेंट की एंट्री होती है। तो एंट्री होती है asset account debited to cash. किस दिन एग्रीमेंट हो रहा है? फर्स्ट अप्रैल 2011 को हो रहा है। 150 है जो डाउन पेमेंट की है हायर परचेजर ने, उतने से एसेट डेबिट टू कैश। अब नेक्स्ट एंट्री होती है at the end of the year, ये होती है इंस्टॉलमेंट ड्यू करने की एंट्री। ठीक है, एंट्रीज मैं आपको पहले समझा चुकी हूँ सेकंड वीडियो में। तो इंस्टॉलमेंट ड्यू की एंट्री होती है asset account debit, interest account debit to hire vendor. ये अमाउंट कैसे आ, कहाँ से आया, यही चीज़ हमने एनालिटिकल टेबल से देखनी है। ठीक है, ये फर्स्ट ईयर की एंट्रीज कर रहे हो तो आपने फर्स्ट ईयर के लिए यहाँ देखो एनालिटिकल टेबल बनाया नहीं, ये फर्स्ट ईयर के लिए ये cash price of the instalment, ये इंटरेस्ट और ये टोटल इंस्टॉलमेंट। क्लियर? ये कैश प्राइस है इंस्टॉलमेंट का, ये इंटरेस्ट है उसमें जो इंक्लूडेड है, दोनों को ऐड कर दिया तो क्या आ गया, टोटल इंस्टॉलमेंट। तो यही अमाउंट यहाँ पे आपको एंट्री में डालना है। 200 कैश प्राइस है एसेट का, एसेट हमेशा उसके कैश प्राइस से ही डेबिट होती है। 50 फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट चार्ज हुआ तो टोटल वेंडर को कितना पे करना है instalment, 250 hire purchaser पे करेगा फर्स्ट ईयर में। Then at the end of the year due करने के बाद हायर परचेजर पे करता है, तो पे करते टाइम एंट्री होती है हायर वेंडर टू कैश, ये 250 पे कर दिया। देन नेक्स्ट एंट्री होती है डेप्रीशिएशन टू एसेट। यहाँ पे एसेट क्या है, वैगन। ये डेप्रीशिएशन मैंने आपको पहले ही बताया वर्किंग नोट में कैसे कैलकुलेट करना है, 10% बताया गया है। और एक लास्ट एंट्री होती है कि जो भी नॉमिनल अकाउंट ओपन हुए हैं उनको पी एंड एल अकाउंट में डाल के क्लोज करना, ठीक है। तो दो नॉमिनल अकाउंट है, एक इंटरेस्ट है और दूसरा डेप्रीशिएशन, दोनों डेबिट हो रहे हैं, दोनों को हमने क्या कर दिया, क्रेडिट करके कहाँ डाल दिया, पी एंड एल अकाउंट में ट्रांसफर करके क्लोज कर दिया, ठीक है। अब हर ईयर में, क्योंकि 5 ईयर्स तक ये इंस्टॉलमेंट पे होनी है, तो हर ईयर में सेम ऐसे ही एंट्री होंगी। बस ये जो फर्स्ट एंट्री है ये सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ईयर में होती है, बाकी ईयर्स में रिपीट नहीं होती, क्योंकि जो डाउन पेमेंट है वो सिर्फ फर्स्ट ईयर में होता है, उसके आने वाले ईयर्स में नहीं होता। तो ये 1 2 3 4 नीचे वाली चार एंट्रीज हर ईयर में रिपीट होंगी, नेक्स्ट 4 ईयर्स में भी रिपीट होंगी, ठीक है। तो नेक्स्ट ईयर की एंट्रीज आपको खुद से करनी है। अब मैं आपको लेजर अकाउंट्स बताती हूँ कैसे करना है। सबसे पहले एसेट अकाउंट, यहाँ पे एसेट क्या है, वैगन। आपने जो फर्स्ट एंट्री की, जनरल एंट्री अभी मैंने आपको दिखाया फर्स्ट ईयर में, तो फर्स्ट एंट्री आपकी डाउन पेमेंट की थी, एंट्री थी wagon account debit to cash, उसकी पोस्टिंग कर दी डेबिट साइड में, wagon account debited to cash 150। अब सेकंड एंट्री आपने की थी इंस्टॉलमेंट ड्यू करने की, इंस्टॉलमेंट ड्यू की एंट्री क्या थी, wagon account debited, interest account debited to hire vendor, ठीक है। तो wagon account debited to hire vendor, interest नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ वैगन। तो वैगन कितने से डेबिट हो रहा है इस एंट्री में, 200 से, तो 200 से ये एंट्री आ गई। देन आपकी नेक्स्ट एंट्री थी पेमेंट की, तो पेमेंट की एंट्री में तो एसेट आता ही नहीं, ना डेबिट साइड ना क्रेडिट साइड, तो उसकी पोस्टिंग यहाँ होगी नहीं। देन नेक्स्ट एंट्री डेप्रीशिएशन से रिलेटेड थी, डेप्रीशिएशन टू एसेट, तो इधर हमने बाय डेप्रीशिएशन और डेप्रीशिएशन का अमाउंट आप वहाँ से ही देख लेंगे जनरल एंट्री से कितना है, 115। और at the end of the year आपने दोनों साइड बैलेंस कर लिया, बैलेंस आ गया 235। क्लियर। अब ये बैलेंस नेक्स्ट ईयर आपको क्या करना होता है, in the beginning brought forward करना होता है। देन फिर ये एंट्री आपकी at the end of the year आएगी, 2013 मार्च 31 को आई ये वाली, ठीक है। तो फिर इंस्टॉलमेंट ड्यू <clears throat> की एंट्री, पेमेंट की एंट्री आती नहीं है, डेप्रिसिएशन की एंट्री, फिर बैलेंस किया, सेम वे 2014 में करेंगे। देन फोर्थ ईयर की भी सेम एंट्री उसी तरीके से पोस्टिंग होगी, और लास्ट ईयर में भी आप ऐसे ही करेंगे। और लास्ट ईयर में आप देख रहे हैं कि कितना एसेट का बैलेंस शो हो रहा है आपके पास, 679 एसेट आपके पास शो हो रही है, ठीक है। ये बैलेंस का मतलब क्या हुआ कि इतनी बुक वैल्यू है एसेट की।
देन नेक्स्ट अकाउंट बोला गया है हायर वेंडर का अकाउंट बनाने के लिए। वैसे ही उन जर्नल एंट्रीज को जैसे हमने एसेट के अकाउंट में पोस्टिंग की, वैसे ही हम हायर वेंडर के अकाउंट में पोस्टिंग करेंगे। फर्स्ट एंट्री थी हमारी डाउन पेमेंट की, तो डाउन पेमेंट की एंट्री थी wagon account debited to cash, ठीक है। तो उसमें तो वेंडर डेबिट क्रेडिट में आया नहीं, तो वेंडर के अकाउंट में वो एंट्री नहीं आएगी। सेकेंड एंट्री थी इंस्टॉलमेंट ड्यू की, इंस्टॉलमेंट ड्यू की एंट्री थी wagon account debited, interest account debited to hire vendor. तो वेंडर की क्रेडिट साइड पे आ गया by wagon 200, by interest 50। Then third entry की थी पेमेंट की, वेंडर को पेमेंट करनी है, तो पेमेंट की एंट्री आपने की थी hire vendor account debited to cash, to cash इधर इसकी पोस्टिंग हो गई, ठीक है। ये पोस्टिंग तो आप लोगों ने पहले अपनी इंटर में और बाकी क्लासेस में की है, सेम वैसे ही पोस्टिंग होगी अगर आपको जनरल एंट्री की क्लैरिटी है। अब देखिए सेम एंट्रीज हर ईयर में रिपीट होती रहेंगी, अमाउंट आप अपने एनालिटिकल अकाउंट टेबल में से देखते रहेंगे। तो इस तरीके से आपका हायर वेंडर अकाउंट आपको प्रिपेयर करना होगा। हायर वेंडर अकाउंट में दोनों साइड्स इक्वल हो जाएंगी, क्योंकि जितना आप इंस्टॉलमेंट ड्यू करेंगे उतनी ही आप उसको at the end of the year पे भी कर दे रहे हैं, इसलिए दोनों साइड्स इक्वल हैं, कोई बैलेंस नहीं है। <clears throat> एक अकाउंट और आप यहाँ पे बना सकते हैं, दैट इज़ डेप्रिसिएशन अकाउंट। सबसे ईजी है, हर साल जितना डेप्रिसिएशन आप चार्ज करते हैं तो एंट्री आती है डेप्रिसिएशन टू एसेट, वो डेबिट साइड में आ गया, और at the end of the year इसी डेप्रिसिएशन को आप कहाँ ट्रांसफर करते हैं, पी एंड एल अकाउंट में। तो at the end of the year आपने इसको पी एंड एल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। सेम ऐसे ही हर ईयर में आप डेप्रिसिएशन चार्ज कर रहे हैं, पी एंड एल अकाउंट में ट्रांसफर कर रहे हैं, चार्ज किया, same amount P and L account में ट्रांसफ़र किया, ठीक है।